हेलो एब्रीवन वेलकम अगें टू लंडवरे देतीमन तो देखिए अब हम पढ़ने वाले हैं चप्टर नंबर पोर क्या बताती हैं हमें किताबे और कब्रे तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करें पुस्तकाले में मैरी तो यह जो लड़की है इसका नाम क्या है मैरी उसकी कक्षा से काफी बड़ा था और वहां किताबों से भरे कई रैक थी कौने में एक अलमारी थी जो मोटी मोटी किताबों से भरी हुई थी मैरी को एक अलमारी कोलने की कोशिश करते देख सिखशक ने कहा उस अलमारी में अलग-अलग धर्मों से जुड़ी हुई महतपुन किताबे हैं क्या तुम्हें मालूम है कि हमारे पास वेदों का पी एक संग्रे है तो मेरी सोचने लगी कि ये वेद क्या होते हैं तो चलो पता लगाते हैं दुनिया के प्राचीनतम ग्रंथों में से एक है है शायद तुमने वेदों के बारे में सुना होगा वेद चार हैं, रिगवेद, शामवेद, यजूरवेद और अथरवेद ठीक है, तो हमारी कितने वेद हैं? चार वेद हैं, रिगवेद, साम वेद, यजुर वेद और अथर्व वेद, सबसे पुराना वेद जो है वो रिगवेद है, और इसकी रचना लगवग 3500 साल पहले होई, रिगवेद में 1000 से जादा प्राथनाएं हैं, जिन्हें सूक्त कहा जाता है, ठीक है, सूक्त का मतलब है अच्छी तरह से बोला गया, ये विविन देवी देवताओं की इस्तोती में रचे गए हैं, इनमें से तीन देवता प्रमुक महतपून हैं, अगनी, इंद्र और सूम, ठीक है, तो ये याद रखिएगा, कि रिगवेद में जिन देवताओं के वर्डन किया गया है, तो उन जिसमें एक खास पेई बनाया जाता था, ठीक है, तो इंपोर्टेंट जो है, वो पहरा ग्राफ है, ये बहुत बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है, यहाँ पर कई प्रशन जो है, वो आपकी एक्जाम में देखने को आपको मिल सकते हैं, वेदों की संख्या कितनी है, व क्वेंस में लगाईए, रिगवेद, सामवेद, यजुरवेद और अथरवेद, तीसरा कोशन बन गया, कि जो रिगवेद जो है, वो सबसे पुराना वेद है, ठीक है, इसकी रशना जो है, वो 35 सार पहले होई थी, अगला कोशन ये बन जाएगा, कि रिगवेद में जो प् तो होता है, अच्छी तरह से बोला गया, ठीक है, और ये विविन देवी देवताओं कि स्थूती में रची गये, इसके अलावा एक और कोशन है, कि रिगवेद में जो है, वो तीन कौन-कौन से देवताओं का उलेख हुआ, तो याद रखेगा, अगनी, इंद्र और सोम, अगनी, जो आग के देवता, इंद्र, युद्र के देवता, और सोम, एक क्या था, एक पौधा था, जिससे की एक पे-पधार तो जो है, वो बनाया जाता था, ठीक है, तो ये चीज जो है, वो आप ध्यान में रखिएगा, तो देखिए कितने इंपोर्टेंट लाइन जो ह हमें फर्स्ट पहरा ग्राफ में ही मिल गई, वैदिक प्रातनाओं की रचना जो है, वो रिश्योन की थी, आचारे विध्यार्कियों को इन्हें अक्षिरों, शब्दों और वाक्यों में बाट कर सा स्वर पाठ द्वारा क्या करवाते थे, याद करवाते थे, अधिकान से स उक्तों के रचियता सीखने और सिखाने वाले पुरुस थे, कुछ प्रातनाओं की रचना महलाओं ने बे की, तो रिगवेद जो की जहाँ पर पुर्सों के सास्थ में इस्त्रियां उनको भी महत्व दिया गया, क्योंकि यहाँ पर देखिए, जब प्रातनाओं की रचना, जो है कुछ प्रातनाओं जिनकी रचना महलाओं ने विखी तो यहाँ पर महलाओं की इस्तिती जो है वो बहुत अच्छी थी रिगवेद की जो भासा थी वो क्या थी प्राग संस्कृत और व्यतिक संस्कृत थी ठीक है भारत की कई भासाएं जो है असमिया, गुजराती, हिंदी, कस्मीरी, सिंधी, एसी आई भासाएं जैसे पार्सी तथा यूरोप की बहुत सी भासाएं जैसे की अंग्रेजी, प्रांसिसी, जर्मन, यूनानी, इताल्वी, स्पैनिस आदी इसी परिवारत से जुड़ी हुई है ठीक है तो भारत की जो भासाएं है असम में जो है वो असमिया चलती है, गुजरात में गुजराती चलती है, उत्तर भारत में हम देखते हैं हिंदी है, ठीक है, कस्मीरी है, सिंधी है और एस्याई भासाएं जो है वो कौन सी है तो जो एस्या में चलती है, पार्सी है, यू इतालवी और स्टैनिस तो वो भी इसी परिवार से जुड़ी हुई है उठे एक भासा परिवार इसलिए कहा जाता है क्योंकि आरंब में उनमें कई शब्द एक जैसे थी तो एक ही परिवार के जो है यह नजर आय और इसी वजय से एक भासा परिवार कहा गया उधारण के लि कहा गया, क्या तुम्हें इन में कोई समानता नजर आती है, उप महादीब में दूसरे भासा परिवारों की भी भासाएं बोली जाती है, उधारण के लिए पूर्वत्तर प्रदेश में तिबबत वर्मा परिवार की भासाएं बोली जाती है, तमिल, तेलगू, कंणर, मल्याल हम द्रविण भासा परिवार की जो दक्षिन भारत में हम देखते हैं बोली जाती है, जबकि जहारकन और मद्य भारत की कई हिस्तों में बोली जाने वाली भासाएं जो है वो आस्ट्रो एस्याटिक परिवार से जुड़ी है, ठीक है, इंपोर्टेंट तो है यहां पर इतन किया जाता था, जो इसी मुनी होते थे, वो क्या करते थे, इनको जो है वो उच्चारन करते थे, इनको बोल बोल कर सुनाते थे, और क्या किया जाता था, श्रमन किया जाता था, सुनने वाले सुनते थे, इनको नाकी पढ़ा जाता था, केवल वो क्या करते थे, उच्चारन करते थे और क्या करते थे दूसरे उनको सुनते थे रचना के कई सद्यों बाद इसे पहली बार लिखा गया तो अब जब लिखा पढ़ा नहीं जा सका इसका मतलब क्या है अब कोई चीज जो के लिखे तो हो तब ही तो उसको पढ़ा जा सकता है ठीक है लेकिन रिगवेद की जो रचनाएं थी उनका क्या किया गया पहले उच्चारन किया गया ठीक है रिशियों के द्वारा और उनके जो शिश्य थे उनको क्या करते थे वो सुनकर जो है उनको याद करते थे कंठस्त करते थे बाद में इनका क्या हुआ इनको लिखा गया अब इनको पढ़ा जा सके तो इसे चापने का काम तो मुश्किल से 200 साल पहले हुआ, ठीक है, इतिहासकार रिगवेद का अध्यन कैसे करते हैं, तो इतिहासकार पुरा तत्ववेताओं की तहे ही अतीत के बारे में जानकारी करता करते हैं, पुरा तत्ववेता कौन थे, जो की पुरानी जो चीजे थी, उनको लेकर जो है वहां खोजबीन करते थे ठीक है इतिहासकार जो की छपी हुई सामिगरी को जो है इखटा करेंगे लेकिन भोतिक अबसेसों के लावा पे लिखित श्रोतों का भी उपयोग करते हैं कौन इतिहासकार चलो देखती हैं कि वे रिगवेद का अध्यान कैसे करते हैं रिगवेद के कुछ सूक्त वार्तालाप के रूप में है थीक है वार्तालाप के रूप में है तो इतिहासकार इनको तो नहीं कोज पए विश्वा मित्र नामक रिशी और देवियों को रूप में पूजित दो तो रिगवेद की पांडूलिपी का ये एक क्या है पन्ना है पुर्जे व्रक्ष की छाल पर लिखी यह पांडूलिपी कस्मीर में पाई गई थी लगवग 150 वर्स पहले रिगवेद को सबसे पहली बार जापने के लिए इसका ओपयोग किया गया था इसी पांडूलिपी को द गया ये पन्नूलिपी जो है वो कहां पर रखी हुग है ये वर्तमान में तो ये पूने महारास्ट्र के पुस्तकाले में सुरक्षित है ठीक है ये वाली पांडूलिपी तो यहीं से जो है वो इतिहासकारों को पता लगा तो विस्वा मित्र और नदियां तो यहां जो समबाद जिसकी बात हुई तो वही है फटापट से देख लेते हैं एक्जाम के दरश्टिकोंड से इंपोर्टेंट नहीं है फिर भी हमें चैप्टर पढ़ना ही है विस्वा मित्र हे नदियों तो यह नदियों से बात कर रहे हैं अपने बच्णों को चारती हुई दो दमक्ति गायों की तरह दो फूर्टिले घोडों की चाल से पहाडों से नीछे आओ इंदर द्वारा दी हुई शक्ती से इस पूर्ट तुम रठों की गती से सागर की और बहर ही हो तुम जल से परिपून हो और एक दूसरे से मिल जाना चाहती हो तो विसेस्ता बताई है नदियों की विस्वामित्र ने तो नदिया कहती है कि जल से परपून हम देवनाओं के बनाए रास्ते पर चलती है एक बार निकलने पर हमको रोका नहीं जा सकता तो हे रिशी तुम हमसे प्रात्ना क्यों कर रहे हो विश्वा मित्र कहते के हे बहनों मुझ गायक की प्रात्ना सुनो मैं रथों और गाड़ियों सहित बहुत दूर से आया हूं करपा करके अपने जल को हमारे रथों और गाड़ियों की दूरियों के उपर न उठाओ ताकि हम आसानी से उसे पार कर सके ठीक है नदिया कहती है हम तुमारी प्रात्ना सुनेंगे जिससे तुम सब सुरक्षित उस पार जा सको तो विश्वा मित्र और नदिया तो इनके बीच में वारतालाब यहां पर लिखी हुई है तो इतिहासकार बताते हैं कि यह प्रात्ना उस शेत्र में रची गई होगी जहां यह नदिया बहती होगी वे यह भी सुझाते हैं कि जिस समाज में रिशी रहते थे वहां घोडों और गायों को भी बहुत महत्वच दिया जाता था तो वह बहुत ही स्पीड से आ रही है भेहती होई ठिक है क्या तुम्हें लगता है कि रतू भी महत्वच थे अपने जवाब के लिए कारण बताओ प्रात्ना की पंक्तियों को दुबारा पढ़कर ये बताओं कि उनमें परिवान के लेकिन किन साथनों का उलेख हुआ है रिगवेद के प्रात्नाओं में अन्ने दूसरी नदियों खासकर रिगवेद में देखिए हमने देखा कि सरस्वती, सिंदू और उसकी साहेग नदियों का वी जिक्र किया गया है गंगा और यमुना जो है इसका सिर्फ एक बार उलेख हुआ है और ये जो कुश्चन है ये SSC के एक्जाम में कई बार पूछा गया है तो कन्फ्यूज नहीं होना है सबसे जादा जो है वो सिंदू नदी की बात जो है वो यहाँ पर हमें देखने को मिलती है रिगवेद में सिंदू नदी का बहुत बार जो है वो वर्डन हुआ है और यहाँ जो पवित्र नदी है वो सरस्वती को माना गया है और गंगा और यमना का सिर्फ एक बार ही जो है वो उलेख हुआ है मवेशी गोडे और रत रिगवेद में मवेशियों, बच्चों खासकर पुत्रों और गोडों की प्राप्ती के लिए अनेक प्रात्माई है गोडों को लड़ाई में रत खीजने के काम में लाया जाता था इन लड़ाईयों में मवेशी जीत कर लाया जाते थे और लड़ाईयां वैसे जमीन के लिए भी लड़ी जाती थी जहां अच्छे चारागा हो तो लड़ाईयां जो की जमीन के लिए भी लड़ी जाती थी लड़ाईयां जो की मवेशी, बच्चे और घोडों को पाने के लिए भी लड़ी जाती थी तो लडाईयां वैसे जमीन के लिए भी लड़ी जाती थी जहां अच्छे चारागाउ। आग में आहुती दे जाती थी ये आहुतीयां देवी देवताओं को दे जाती थी घी अनाज और कभी-कभी जानवरों की आहुती भी दे जाती थी ठीक है तो उस समय जो है वो लडाईयां क्यों होती थी उसका कारण जो है वो पूछा जा सकता है कि मवेशी घोडे ठीक है इनको प्राप्त करने के लिए जो है लडाईयां होती थी जमीन के लडाई होती थी जो जमीन ज्यादा उपजाओ होती थी बहुत अच्छी पसले जहां पैदा हो जमीन के लिए भी जो है वो लडाईयां की जाती थी ठीक है और जो युद्ध में जो धन जो है वो जीत लेते थे तो कुछ भाग जो है वो जो लूटने वाले होते थे जो जीतने वाले होते थे सरदार वो अपने पास रख लेते थे और कुछ हिस्सा जो है वो किसको देते थे पुरोहित को देते थे अब आखी बच जाता था वो आमजनता को दे देते थे ठीक ह अधिकान से पूरो से इने युद्धों में भाग लेते थे कोई यहाँ पर अभी स्थाई सेना नहीं होती थी लेकिन लोग सभाओं में मिलते जुलते थे और युद्धों असांती के विशे में सलह मसवरा भी करते थे वहाँ ये ऐसे लोगों को अपना सरदार चुलते थे जो कि बहादूर और कुसल योद्धा हो जो भी यहाँ पर बहादूर होता था कुसल योद्धा होता था इसको ये अपना सरदार बना लेते थे और किसी की भी कोई इस्थाई सेना नहीं होती थी लोगों के विशेष़ता बताने वाले शब्द लोगों का वर्गी करण काम, भासा, परिवार या समुधाए, निवास इस्थान, सांश्कृतिक परंपरा की आधार पर किया जाता रहा है रिगवेद में लोगों की विसेस्ता बताने वाले कुछ शब्दों को देखिए ऐसे दो समू हैं जिनका वर्गी करण काम के अधार पर किया जाता था यानि जो जैसा काम करता था तो उसको उसी कैटिगरी में उसको रखा जाता था जैसे कि पुरोहित है तो जिनें कभी-कभी ब्रह्मन भी कहा जाता था तहे तरह के यग कराते थे यह अनुस्ठान करा देते थे ठीक है और दूसरे लोग थे राजा तो यहाँ पर जो लोग शब्द का जो प्रयोग हुआ है तो वो किस-किस में हुआ है, तो वो काम के अधार पर हुआ है, एक तो पुरोहित, पुरोहित काम क्या था, यहाँ पर जो यग, हवन वगरा जो भी होते थे, वो काम करते थे, ठीक है, और दूसरे जो शक्ति-शाली होते थे, वो राजा कहलाते थे, यह राजा वैसे नहीं थ क्योंकि यहां पर जो शक्तिशाली होता था वही राजा बनता था जो भी युद्ध वगएरा जीच जाता था उसको राजा ये लोग बना देते थे ठीक है ना तो कोई स्थाइस हैना थी अभी ना ही इनकी राज़ानिय थी ना ही महल थे और लेकिन कभी-कभी जो है ये लोग एक साथ बैठ कर जो है जो भी युद्ध वगएरा होते थे तो उनकी चर्चा कर लेते थे जनता या पूरे समुदाई के लिए दो सब्दों का इस्तेमाल होता था तो हमने लोग देखा तो लोग के लिए जो है वरुरिक वेद में दो सब्दों का प्रियोग किया गया ठीक अब जनता जनता या पूरे समुदाई के लिए दो सब्दों का प्रियोग होता था एक तो था जन जिसका प्रियोग हिंदी और अन्य भासाओं में आज भी होता है दूसरा था विश्य ठीक है तो जो जनता होती थी ठीक है तो उस वक्त रिगवेद में लोग अलग थे और जनता अलग थी तो यहां पर जनता के लिए एक तो था जन जिने हम आम लोग बोलते भी है और दूसरा था विश्य विश्य जिससे की वैश्य शब्द निकला है इस विश्य पर तुम अध्याय 5 में विस्तार से पढ़ोगे रिगवेद में विश्य और जनों के नाम मिलते ह इसी लिए हमें पुरू जन या विश्य भरत जन या विश्य यानि जन भी बोल सकते हैं विश्य यदू जन या विश्य जैसे कई उलेक जो है वो मिलते हैं तो पुरू भरत यदू तो ये आप नाम याद रखिएगा कि रिगवेद में जनों का जो उलेक मिलता है तो इन मे खुद को आर्य कहते थे तता अपने विरोधियों को दास या दस्यू कहते थे ठीक है तो आर्य अपने विरोधियों को क्या कहते थे दास या दस्यू कहते थे और जिन्हों ने रिगवेद में प्रात्नाओं की रचना की वो अपने आपको खुद को क्या कहते थे आर्य कहते थ दस्यों वे लोग थे जो यग नहीं करते थे ठीक है शायद दूसरी बासाइं बोलते थे बाद के समय में दास जो है वो इसका इस्त्री लिख्ट्या है दासी शब्द का मतलब जो हो क्या हो गया गुलाम हो गया दास वे इस्तरी और पुरोस होते थे जिनने युद्ध में बंदी बनाया जाता था उन्हें उनके मालिक की जायदात माना जाता था जो भी काम मालिक चाहते थे उन्हें वो सब करना पड़ता था जैसे युद्ध में उप महादीब के उत्तर पक्षिम में रिगवेद की रचना हो रही थी उसी समय दूसरी जगों पर एक अलग तरह का विकास हो रहा था देखो वहां क्या हो रहा था तो आज हम यहीं तक पढ़ेंगे तो हमने देखा कि एक तरफ तो जो है वो क्या हो रहा था रिगवेद की रचना हो रही थी और दूसरी तरफ महापाशान जो है वो बनाए जा रहे थे तो इन ही महापाशान के बारे में हम नेक्ट वीडियो में बात करेंगे मिलेंगे नेक्